ये keyword research की एक ऐसी टेक्निक है जिसमें मैंने एक ऐसा कीवर्ड फाइंड आउट किया है जिसपे सिर्फ आठ रिजल्ट्स हैं, सिर्फ आठ वेबसाइट रैंक कर रही हैं। अगर मैं एक अच्छा खासा आर्टिकल इस कीवर्ड को लेकर के लिख दूं तो वो डेफिनेटली फर्स्ट पेज पे नाइन्थ नंबर पे आराम से आ जाएगा और उसके बाद SEO करने पे वो टॉप पे भी आ सकता है। सेम टेक्निक को यूज करके एक दूसरा कीवर्ड मैंने फाइंड आउट किया है और इस पर सिर्फ सोलह वेबसाइट या सोलह ब्लॉग्स ही रैंक कर रहे हैं। नो डाउट blogging से खैर बहुत अच्छी कमाई है, लोग लाखों रुपए भी कमा रहे हैं, कुछ नए बिगिनर्स हज़ारों रुपए स्टार्टिंग के महीने से भी कमाना शुरू कर देते हैं। लेकिन एक ब्लॉग की सक्सेस किस पर डिपेंड करती है? एक सही कीवर्ड पे। अगर आप एक गलत कीवर्ड टारगेट करते हो, ऐसा कीवर्ड, अरे घड़ी सही नहीं हो रही, हम्म ऐसा कीवर्ड जिस पर कंपटीशन बिल्कुल भी नहीं है, मतलब जो बड़े ब्लॉगर्स हैं वो ऑलरेडी उस कीवर्ड पे काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन उस कीवर्ड पे कुछ सर्च वॉल्यूम है, तो आप ऐसे कीवर्ड को टारगेट करो ना, आप इजीली रैंक भी करोगे और एक टाइम ऐसा आ ही जाता है जब गूगल भर भर के ट्रैफिक आपके ब्लॉग पे भेजना शुरू कर देता है। So it's really very important कि जब आप कोई ब्लॉग स्टार्ट करते हो तो आप प्रॉपर keyword research करें। देखिए बहुत सारे टूल्स अवेलेबल हैं, जैसे कि ahrefs अवेलेबल है जो keyword research में आपकी हेल्प करता है, SEMrush अवेलेबल है, गूगल कीवर्ड प्लानर भी अवेलेबल है, लेकिन जो काम आपका दिमाग कर सकता है वो कोई नहीं कर सकता। आप इन टूल्स से बेसिकली आइडियाज़ ले सकते हो कीवर्ड्स के, लेकिन उन आइडियाज़ को प्रॉपर तरीके से अगर आप इंप्लीमेंट करते हो ना तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स देखने को मिलेंगे। अब मान लीजिए आपने कर्टेन एक निश चूज किया है, कर्टेन से रिलेटेड आपको कीवर्ड्स चाहिए, ठीक है। हम क्या करेंगे, वापस ahrefs पे ही चलते हैं, ahrefs dot com forward slash keyword planner, ये लिंक मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आपको नहीं मालूम है ये टूल क्या करता है तो मैं आपको शॉर्ट में समझा देता हूं। ahrefs एक कीवर्ड रिसर्च टूल है जो आपकी keyword research करने में हेल्प करता है। इसका फ्री वर्जन भी है, पेड वर्जन भी है। राइट now हम फ्री वर्जन यूज करने वाले हैं। अब यहां पर मान लीजिए आपने अपना निश चूज किया है कर्टेन, कर्टेन यानी जो पर्दे हमारे घर में लगते हैं, तो हमने यहां पर टाइप किया C U R T A I N curtain, ठीक है। अब कर्टेन में बेसिकली क्या क्या हो सकता है, कर्टेन रॉड्स हो सकती हैं, कर्टेन के वो लट्टू आते हैं साइड में लगने वाले जो कर्टेन के रॉड्स वगैरह में लग जाते हैं, कर्टेन रॉड है, कर्टेन के जो लट्टू को क्या कहते हैं पता नहीं मुझे, तो ऐसे कई सारी और भी एक्सेसरीज आती हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ कर्टेन रॉड, कर्टेन रॉड से रिलेटेड मुझे पूरा आर्टिकल राइट करना है, तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पर कर्टेन रॉड मैंने टाइप किया है। अभी कंट्री यूएस ही सिलेक्टेड रखते हैं क्योंकि अगर ये कीवर्ड यूएस में रैंक कर गया तो आपको सीपीसी अच्छा मिल सकता है, आपके डॉलर्स में अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है, ठीक है। अब फाइंड कीवर्ड से हम क्लिक करेंगे, कर्टेन रॉड से रिलेटेड जितने भी ऐसे कीवर्ड्स हैं जो यूएस में सर्च किए जाते हैं वो सब आपको यहां पर दिखाई देंगे। अब जैसे कि आप यहां पर देखो, कर्टेन रॉड ये एक कीवर्ड है, शावर कर्टेन रॉड ये भी एक कीवर्ड है जिसे लोग गूगल पे सर्च करते हैं यूनाइटेड स्टेट में।
डबल कर्टेन रॉड, इसे भी सर्च करते हैं। अब ये कीवर्ड आइडियाज़ हम खुद से नहीं सोच सकते थे, ahrefs हमारी हेल्प करता है कि वाकई ऐसे कौन से कीवर्ड्स हैं जो यूएस में सर्च किए जाते हैं गूगल पे, ये उन्हें यहाँ पर दिखाएगा। पूरी लिस्ट देखो यहाँ पे दिखाता है। अब इसके बाद यहाँ पे दिया होता है केडी। केडी का मतलब है कीवर्ड डिफिकल्टी। 100 में से कुछ रेटिंग दी जाती है हर एक कीवर्ड को। अगर रेटिंग कम है तो उस कीवर्ड पे कंपटीशन कम है, आप उस कीवर्ड को टारगेट करो, उस पर आर्टिकल लिखो, वो जल्दी रैंक कर सकता है। जैसे कि यहाँ पे कीवर्ड दिया है शावर कर्टेन रॉड। अगर आप केडी देखोगे इसमें कीवर्ड डिफिकल्टी तो 100 में से सिर्फ 13 है, 13 है और ग्रीन कलर से मार्क है, मतलब इस कीवर्ड पे रैंक करना आसान है। दूसरी चीज यहाँ पे वॉल्यूम दिया है जिसे हम कहते हैं सर्च वॉल्यूम। हर महीने कितनी बार इस कीवर्ड को गूगल पे सर्च किया जाता है, तो 19,000 बार हर महीने इस कीवर्ड को लोग गूगल पे सर्च करते हैं यूएस में, मतलब सर्च वॉल्यूम अच्छा खासा है। अगला कीवर्ड है double curtain rod, keyword difficulty मात्र 7 है। एक कीवर्ड यहाँ पे है gold curtain rod, keyword difficulty 0 है, मतलब इस कीवर्ड पे कोई कंपटीशन ही नहीं है इस ahrefs टूल के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे सर्च वॉल्यूम 6700 का हर महीने का सर्च वॉल्यूम है। अगर इस कीवर्ड को आप टारगेट करके एक अच्छा आर्टिकल लिखो तो नो डाउट आप रैंक कर सकते हो। ये चीज़ें तो खैर मैंने पिछले कई सारे वीडियोस में बताई हैं। नई चीज़ क्या है? नई चीज़ ये है कि अगर इस कीवर्ड को लेकर के हम एक आर्टिकल लिखते हैं और किसी और ने एग्जैक्ट यही कीवर्ड चूज करके आर्टिकल नहीं लिखा है, तब तो हम बहुत जल्दी रैंक कर सकते हैं। बट कई बार क्या होता है, जैसे मैं इस कीवर्ड को यहाँ से कॉपी करूँ, ठीक है, अब हम चलते हैं गूगल पे, आप प्रॉपर तरीके से देखिएगा और समझिएगा। यहाँ पे मैं कंट्री चूज कर दूंगा यूनाइटेड स्टेट्स, क्योंकि हमें यूएस के रिजल्ट्स चाहिए। तो शो मोर पे जाते हैं और यहाँ पे हम यूएस सेलेक्ट करते हैं। ओके, अब यहाँ पे हम सेम कीवर्ड को पेस्ट करेंगे, ठीक है, एंटर पुश करते हैं। तो गोल्ड कर्टेन रॉड से रिलेटेड काफी सारे आपको रिजल्ट्स यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। देखो कितने रिजल्ट्स आ रहे हैं यहाँ पे, करोड़ों में रिजल्ट है, one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, दो करोड़ छिहत्तर लाख वेबसाइट्स हैं या डोमेन्स हैं जो इस कीवर्ड के लिए रैंक कर रहे हैं। अब इस पौने तीन करोड़ रिजल्ट्स में ऐसे ब्लॉग्स भी हैं, ऐसी वेबसाइट्स भी हैं जो इस कीवर्ड की रिलेवेंसी के अकॉर्डिंग रैंक कर रहे हैं। मतलब ये एग्जैक्ट सेम कीवर्ड को टारगेट नहीं कर रहे होंगे, बट इस कीवर्ड से मिलता जुलता उनका कीवर्ड होगा तो उसके लिए भी वो ईजिली रैंक कर रहे हैं। अब हमें चेक करना है कि ऐसे कौन से ब्लॉग्स हैं इन पौने तीन करोड़ ब्लॉग और वेबसाइट्स में से जो एग्जैक्ट सेम कीवर्ड के लिए रैंक हो रहे हैं। तो आप क्या करोगे, इस कीवर्ड के आगे लगाओगे डबल कोट्स, लास्ट में भी लगा दो डबल कोट्स, ठीक है। इसके बाद एंटर पुश कर दो। अब देखो यहाँ पे इक्यासी हजार सात सौ रिजल्ट्स आ गए, है ना। अभी पौने तीन करोड़ ब्लॉग्स और वेबसाइट्स थे जो एग्जैक्ट सेम कीवर्ड के लिए रैंक कर रहे थे। अब फिल्टर आउट होकर सिर्फ 81,700 ऐसे ब्लॉग्स या वेबसाइट्स हैं इस दुनिया में जो एग्जैक्ट सेम कीवर्ड को टारगेट कर रहे हैं। जैसे देखो अमेजन की वेबसाइट है, साइट टाइटल में लिखा हुआ है गोल्ड कर्टेन रॉड, यहाँ पे गोल्ड कर्टेन रॉड है ना, आरओडी तो आ ही रहा है ना, एस एक्स्ट्रा लगा है बट एग्जैक्ट कीवर्ड तो मैच कर ही रहा है। तो 81,700 रिजल्ट्स हैं। इसी तरह से अब यहाँ पे मान लो एक कीवर्ड हम चूज करते हैं मैग्नेटिक कर्टेन रॉड। चलो इसे लेके देखते हैं कि एग्जैक्ट इस कीवर्ड पे कितने ब्लॉग्स आते हैं। तो एक काम करते हैं, पहले तो हम रिलेवेंसी चेक करते हैं, ठीक है।
डबल कोट्स मैंने भी यूज़ नहीं किया है, तो कितने आ रहे हैं, one tens hundred thousand ten thousand lakh ten lakh crore, एक करोड़ पैंतालीस लाख ब्लॉग्स और वेबसाइट्स हैं। अब डबल कोट्स अप्लाई कर दो इसके ऊपर। अभी एक और अच्छा तरीका बताने वाला हूं, ठीक है, तो ध्यान से देखना इस पूरी टेक्निक को। अब देखो सिर्फ एक लाख इक्कीस हज़ार ब्लॉग्स या वेबसाइट्स ही हैं, मतलब करोड़ में से सिर्फ हम सवा लाख के अराउंड आ गए हैं। अब इनमें ईजिली रैंक कर जाना आसान होगा क्योंकि एग्जैक्ट सेम कीवर्ड को अभी कम ही लोग टारगेट कर रहे हैं। हालांकि सवा लाख कम नहीं होता है, ज़्यादा ही है, लेकिन फिर भी करोड़ से तो बेहतर है ना। अब यहां पर देखो, ये जो स्टार्टिंग के 10 आपको रिजल्ट्स यहां पर देखने को मिल रहे हैं ना, इनको फोकस मत करो। मोस्टली लोग क्या करते हैं, सर्च वॉल्यूम पे ध्यान देते हैं कि भाई महीने की सर्चेस ज्यादा होनी चाहिए तभी हम रैंक करेंगे, उसी कीवर्ड को हम टारगेट करें। ऐसा नहीं करना है। आपका नया नया ब्लॉग है, अभी आपके ब्लॉग को रैंक होने में टाइम लग सकता है, तो इसलिए आप सर्च वॉल्यूम पर ध्यान मत दो। आप ऐसे कीवर्ड्स टारगेट करो जिसपे सर्च वॉल्यूम कम है। अब समझो इस चीज़ को, अगर कोई ऐसा कीवर्ड हमें मिलता है जिसका सर्च वॉल्यूम सौ, सवा सौ, डेढ़ सौ का है एक महीने का, तो उस पर बड़े ब्लॉगर्स काम नहीं कर रहे होंगे, मतलब उस पर कंपटीशन तो बिल्कुल नील होगा। आप उन एग्जैक्ट कीवर्ड्स के लिए इजीली रैंक कर सकते हो। तो आपको क्या करना है, सबसे नीचे आना है। देखो यहां पर आओ, अब देखो कुछ कीवर्ड्स यहां पे आपको देखने को मिलेंगे जिसका सर्च वॉल्यूम डेढ़ हजार का है, एक हजार चार सौ का है। आपको केडी यहां पे देखने को नहीं मिलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब मान लीजिए इसे ये वाला कीवर्ड है कर्टेन रॉड एक्सटेंडर, ठीक है, मान लेते हैं हमने इस कीवर्ड को चूज किया है। अब देखते हैं इस कीवर्ड पे कितने लोग आर्टिकल लिख रहे हैं। तो हमने एग्जैक्ट कीवर्ड टाइप किया कर्टेन रॉड एक्सटेंडर। एक काम करो, पहले डबल कोट को हटा दो क्योंकि हमें एनालिसिस प्रॉपर करनी है। तो देखो कितने रिजल्ट्स आ रहे हैं, एक करोड़ दस लाख के आसपास आ रहा है। अब डबल कोट्स लगा देते हैं, फिर देखते हैं कि एग्जैक्ट कीवर्ड के लिए कितना आर्टिकल आ रहा है, सोलह हज़ार छह सौ। इससे भी कम पे और चलते हैं, ठीक है। और कोई सा कीवर्ड लेके देखते हैं, जैसे कि command strip curtain rod. Google blog search तो कर ही रहे हैं ना, इसको सर्च वॉल्यूम आ ही रहा है। तो यहाँ पर हमने टाइप किया कमांड स्ट्रिप कर्टेन रॉड, कुल सोलह रिजल्ट हैं, सिर्फ 16 वेबसाइट्स ही रैंक कर रही हैं इस एग्जैक्ट कीवर्ड के लिए। अब अगर आप सेम एग्जैक्ट कीवर्ड को लेकर के एक आर्टिकल लिख देते हो, बढ़िया सा आर्टिकल लिख देते हो ना, थोड़ा बहुत उसका एसईओ कर दोगे, तो गूगल आपको इस कीवर्ड के लिए टॉप पे ही दिखाएगा, डेफिनेटली दिखाएगा। क्यों नहीं दिखाएगा? गूगल के एल्गोरिथम भी ऐसे काम करती है कि अगर उसे एग्जैक्ट मैच कीवर्ड मिल रहा है तो फिर उस आर्टिकल को पहले दिखाता है, और अगर 10 लोगों ने एग्जैक्ट मैच वाले कीवर्ड को ले रखा है तो फिर गूगल उसको टॉप पे दिखाएगा जिसने एसईओ अच्छा कर रखा होगा। तो हमारे केस में कंपटीशन तो बिल्कुल छंट गया, सिर्फ 16 ब्लॉग्स या वेबसाइट्स ही हैं जो इस एग्जैक्ट कीवर्ड को लेकर के आर्टिकल या कंटेंट पब्लिश कर रहे हैं। तो आपके पास एक सुनहरा मौका है, आप इस कीवर्ड को भी लेकर के एक बढ़िया सा आर्टिकल लिखो और वो डेफिनेटली रैंक करेगा। सर्च वॉल्यूम भी अच्छा खासा है, 1200 लोग अगर एक महीने में आपको मिलते हैं एक नए ब्लॉग पे, तो इससे आपकी डोमेन अथॉरिटी बहुत अच्छी बिल्ड हो जाएगी। जब डोमेन अथॉरिटी बिल्ड हो जाएगी तो फिर आप अदर कीवर्ड्स को टारगेट करो, मतलब ऐसे कीवर्ड जिनकी कीवर्ड डिफिकल्टी ज़्यादा है, आप उसके लिए भी इजीली रैंक कर सकते हो। कुछ और कीवर्ड्स यहाँ पे सर्च करके हम देखते हैं, जैसे कि कॉर्नर विंडो कर्टेन रॉड, इसको चेक करते हैं। यहाँ पे हमने corner window curtain rod type किया, अभी देखते हैं कितने रिजल्ट्स, 30,700, करोड़ों में तो नहीं आ रहे हैं ना, है ना, ये अच्छी बात है। Then after where to hang curtain rod, इसको भी देख लेते हैं। तो आपको आइडिया तो देखो मिल ही गया होगा भाई किस तरह से keyword research करना है। तो इसी बात पे प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कर दो। इस तरह कॉन्टेंट जनरेट करने में और ऑर्गेनाइज करने में बहुत टाइम लगता है। अब देखो इस कीवर्ड के लिए कुल आठ रिजल्ट्स हैं, सिर्फ आठ वेबसाइट हैं। आर्टिकल लिख दो, ऑलरेडी आप फर्स्ट पेज पे आ जाओगे, क्योंकि गूगल का फर्स्ट पेज दस रिजल्ट तो वैसे भी दिखाता है, नौवां नंबर आपका वैसे भी लग जाना है। और आर्टिकल अगर अच्छा रहा आपका, थोड़ा बहुत एसईओ कर देना तो आप टॉप पे आ जाओगे। अब अगर आपको एसईओ करना नहीं आता है तो पहले ही एक डिटेल्ड वीडियो बना चुका हूं बिगिनर्स के लिए, इस वीडियो को जाके देखना जिसमें आप पूरा on page off page SEO करना सीख जाते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने निश से रिलेटेड ऐसे कीवर्ड्स को यहां से चूज करोगे, सबसे नीचे आ जाना जिनका सर्च वॉल्यूम सौ, दो सौ या हज़ार के नीचे है, और आप डबल कोट्स लगा करके गूगल पे चेक किया करो कि उस पर कितने रिजल्ट्स आ रहे हैं। अगर रिजल्ट्स बिल्कुल कम हैं तो आपके पास बहुत अच्छा मौका है, आप उस कीवर्ड के लिए बहुत जल्दी रैंक कर सकते हो। उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपको काफ़ी हद तक keyword research की नॉलेज मिली होगी। प्लीज़ इसी बात पे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, और अगर आप चाहते हैं कि आपके स्पेसिफिक टॉपिक के ऊपर कोई नेक्स्ट वीडियो बनाया जाए, just let me know in the comment section. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।